बताइए। लौंग की खेती मुख्यतः कहाँ होती है? तो जितने भी मसाले होते हैं ना वो कहाँ पर होते हैं बच्चा आपके इंडिया में? केरल में होते हैं। कहाँ होते हैं बच्चा आपके? केरल में होते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधे में महत्वपूर्ण होता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधे में महत्वपूर्ण होता है, बताइए क्या? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधे में क्या जरूरी होता है आपका? पत्ती। तना नहीं, तना तो मजबूती देने का कार्य करता है। पत्ती मेन आपका किचन ऑफ the plant किसको बोलते हैं? पत्ती को बोलते हैं। आहार नाल के निम्नलिखित भागों में से रेनिन एंजाइम कहाँ से सीक्रेट होता है? आहार नाल के निम्नलिखित भागों में से रेनिन एंजाइम कहाँ से आपका सीक्रेट होता है? तो रेनिन एंजाइम कहाँ से सीक्रेट होता है? आपके स्टमक से यानी पेट से ये सीक्रेट होता है। एक गिलास पानी से आपको कितने कैलोरी ऊर्जा मिलती है? एक गिलास पानी से आपको कितने कैलोरी ऊर्जा मिलती है? तो एक गिलास पानी से आपको ऊर्जा नहीं मिलती है, जीरो कैलोरी आपको ऊर्जा मिलती है। लार का उपयोग किसके पाचन में होता है? लार का उपयोग किसके पाचन में होता है बताइए। लार का उपयोग इनमें से, तो हमारे माउथ में सबसे पहले पचने शुरू होते हैं आपके स्टार्च यानी कि कार्बोहाइड्रेट सबसे पहले आपके पचने शुरू होते हैं, तो ऑब्वियसली आपके स्टार्च पचने शुरू हो जाते हैं। प्रोटीन के पाचक में सहायक एंजाइम इनमें से कौन सा है? प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम इनमें से आपका कौन सा है? तो प्रोटीन पचाने में क्या बच्चा आपका ट्रिप्सिन और पेप्सिन, ट्रिप्सिन और पेप्सिन ये आपके दो एंजाइम हैं जो हमारे शरीर में बेसिकली प्रोटीन को पचाने में मदद करते हैं। निम्न में से कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा सीक्रेट होता है? इनमें से कौन सा एंजाइम है जिसको अग्नाशय बनाता है? बताइए कौन सा एंजाइम है जो बेसिकली आपका अग्नाशय बनाता है? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे भाई।
चलिए बताइए। बिल्कुल, तो क्या बच्चा आपका ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन आपका बच्चा वो एंजाइम है जो बेसिकली आपका कौन बनाता है, आपका अग्नाशय बनाता है, और ये प्रोटीन को पचाने में हमारे शरीर में मदद करता है। इंसुलिन सीक्रेटेड बाय, इंसुलिन इनमें से कहाँ से सीक्रेट होता है? इंसुलिन इनमें से कहाँ से आपका सीक्रेट होता है? तो इंसुलिन को सीक्रेट करने का किसकी जिम्मेदारी है? आपकी पेनक्रियाज। पेनक्रियाज जिसको हम मिक्स्ड ग्लैंड, मिश्रित ग्रंथि में काउंट करते हैं, क्योंकि ये एंजाइम, जूस और आपका हार्मोन तीनों बनाती है, जिनमें से इंसुलिन आपका हार्मोन है, यहाँ पाई जाती है। आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, जिसमें आपकी बीटा सेल्स पाई जाती है, जिसमें आपकी बीटा सेल्स पाई जाती है, और ये बीटा सेल्स बेसिकली आपका क्या, इंसुलिन हार्मोन बनाने का कार्य करती है। क्या बच्चा आपका इंसुलिन हार्मोन बनाने का कार्य करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Human saliva is slightly alkaline, और एक अडल्ट जो है वो एक दिन में एक से डेढ़ लीटर सलाइवा बनाता है। Saliva is secreted by six pair of salivary gland. हमारे शरीर में छह जोड़ी लारीय ग्रंथियां होती हैं, और जो लार एंजाइम है टायलिन, वो स्टार्च को माल्टोज में तोड़ देता है। यानी टायलिन जो एंजाइम है क्या वो स्टार्च को पचाने में मदद करता है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही नहीं है बताइए। बेटा अप्रैल में आपका एग्जाम है भाई, इसमें कंफ्यूजन क्या है तुम लोगों को, बताइए कंफ्यूजन क्या है? तो देखो बिल्कुल ये आपका क्षारीय होता है, एक से डेढ़ लीटर बनाता है, और ये बेटा बच्चा आपका छह पेयर नहीं होते बल्कि तीन जोड़ी होती है, संख्या में छह और जोड़ी में तीन। और ये क्या होता है बच्चा, टायलिन आपका स्टार्च को माल्टोज में तोड़ता है। ठीक है, यहाँ पर क्या है बच्चा, आपकी तीन जोड़ी आपकी लारीय ग्रंथियां पाई जाती है। एक इस वाले सेक्शन में होती है पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, जीभ के नीचे सबलिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड, और आपकी जबड़े के नीचे सब मैंडिबुलर सलाइवरी ग्लैंड पाई जाती है, जो हमारे माउथ के अंदर लार बनाने का कार्य करती है। Bile is secreted, bile is stored in, पित्तरस किसमें जमा होता है बताइए। पित्तरस को बनाता कौन है? आपका लीवर, और इसको स्टोर कौन करता है? आपका गोल ब्लेडर। साइड में बहुत ही छोटा सा आपका ऑर्गन होता है, ठीक है, ये वाला। तो लीवर बाइल जूस बनाता है और स्टोर कहाँ होता है बच्चा? आपके गोल ब्लैडर में। ठीक है, वो जो पत्ती के जैसा दिख रहा है ना, ये होता है आपका पैनक्रियाज यानी अग्नाशय।
मनुष्य की मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? यानी हमारे शरीर में सबसे जल्दी पचना क्या शुरू होता है? हमारे शरीर में सबसे जल्दी पचना आपका क्या शुरू होता है? तो हमारे माउथ के अंदर सबसे पहले आपका क्या पचता है? कार्बोहाइड्रेट पचता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव पाचन तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? चलिए बताइए।